नमस्कार मित्रों, आज बात होगी Nepal के राज दरबार हत्याकांड और हिंदू संगठनों का कमज़ोर होने पर। तो मित्रों, उन्नीस सौ अठानबे में यूएससीआई आरएफ नाम का एक ईसाई संगठन बना पश्चिमी देशों के दबाव पे, और जैसे ही वो भारत Nepal में सक्रिय हुआ उसके तुरंत बाद राजा की हत्या कर दी गई। क्योंकि जब तक Nepal में राजा था तब तक Nepal का ईसाईकरण करना बहुत मुश्किल था, या नेप-, Nepal को लोकतांत्रिक देश बनाना बहुत मुश्किल था। Nepal के राजा की परिवार सहित हत्या हो गई। धीरे-धीरे करके हिंदू राष्ट्र से सेकुलर देश Nepal बन गया। वहाँ पे पूरे हिंदू राज्य को ख़त्म कर दिया गया। और भारतीय जो हिंदूवादी संगठन है, जैसे विश्व हिंदू परिषद हुआ, बजरंग दल हुआ या करणी सेना हुआ, ये जो अपने को विश्व हिंदू परिषद हुआ, आरएसएस, इनका मानना है कि हम दुनिया के सबसे बड़े मानव संगठन हैं और हिंदू हित की बात करते हैं। ये लोग हिंदू राष्ट्र बनाने की बात करते हैं। इनके सामने Nepal का या Nepal को हिंदू राष्ट्र से सेकुलर देश बनाया गया और ये कुछ नहीं कर पाए। मित्रों, सेकुलर देश का मतलब क्या होता है, इसके क्या रिजल्ट निकले हैं अब तक? भले ही सेकुलर देश होना एक अच्छी बात है, सबको समान अधिकार मिले, ये अच्छी बात है, लेकिन जो भारत का रिजल्ट है पिछले पचास साठ सालों का, वो सेकुलर देश का रिजल्ट क्या निकला है कि हिंदुओं का हक छीनना। मतलब कि मेरी नज़र में सेकुलर का मतलब यही हुआ, हिंदुओं का हक छीन लेना। हालाँकि सेकुलर का मतलब तो यही है कि सबको बराबर का अधिकार होना पड़ा, लेकिन भारत और Nepal में सेकुलर के नाम पे हिंदुओं का सारा हक छीन लिया जा रहा है। हम भारतीय कांग्रेस की बात करते हैं, जब विश्व का एकमात्र हिंदू राजा ज्ञानेंद्र शाह वो कम्युनिस्ट आतंकियों से लड़ रहे थे, तो 2005 में भारतीय कांग्रेस ने नेपाली राजा को दी जाने वाली जो हथियार थे, जो भारत से दिए जाते थे पहले, उनकी सप्लाई पे रोक लगा दी। कांग्रेस ने ये रोक क्यों लगाई? उस समय तो Nepal की शाही सेना को हथियारों की बहुत सख्त ज़रूरत थी कम्युनिस्ट आतंकियों से लड़ने के लिए, और जिस भारत को Nepal की सहायता करनी चाहिए थी, उसी भारत ने वहाँ पे हथियारों की आपूर्ति बंद कर दी। यानी कि कांग्रेस भी चाहती थी कि राजशाही खत्म हो और Nepal सेकुलर देश बने और हिंदुओं का खात्मा हो। मतलब है कि कांग्रेस हिंदुओं की दुश्मन बन बैठी हुई है। तो जिस समय Nepal की हथियार सप्लाई पे भारत ने रोक लगाया, कांग्रेस सरकार ने रोक लगाया। उस समय आरएसएस जैसे बड़े हिंदू संगठन वो चुप क्यों हो गए? वो हिंदू हित की बात करते हैं, हिंदू राष्ट्र की बात करते हैं, एक छोटे से Nepal को नहीं बचा पाए तो भारत को क्या हिंदू राष्ट्र बनाएँगे? मतलब कि Nepal में राजा की हत्या हो गई, Nepal सेकुलर देश बन गया, फिर भी आरएसएस अपनी चुप है, कुछ भी नहीं कर पाई। भारत भी हिंदुओं का ही देश है, भारत को Nepal की उस समय मदद करनी चाहिए थी, लेकिन भारत ने ऐसा न करके उल्टा Nepal के हथियार सप्लाइयों पर रोक लगा दी। ये बहुत ही गलत काम भारतीय कांग्रेस के द्वारा हुआ है। एक हिंदू राजा अकेले ईसाई कम्युनिस्टों से लड़ रहा है, ईसाई आतंकियों से लड़ रहा है, और भारत के जो हिंदू संगठन है वो अपना चुप है। ये बहुत अफसोस वाली बात है या थी उस समय। Nepal में जो राजा की हत्या कर दी गई उसका एकमात्र मकसद क्या था कि Nepal को लोकतांत्रिक देश बनाना है, राजशाही से हटाना है और इसका धीरे-धीरे ईसाईकरण करना है। अब ईसाईकरण के पीछे क्या हाथ है, मतलब क्या बात है कि ईसाईकरण क्यों करना है Nepal का? क्योंकि Nepal हो या भारत हो, यहाँ यदि ईसाई लोग ज़्यादा होंगे साउथ कोरिया की तरह, तो ये लोग चीन को सपोर्ट नहीं करेंगे। ईसाई लोग चीन को सपोर्ट नहीं करने वाले, वो हमेशा पश्चिमी देशों को ही सपोर्ट करेंगे। तो ये भी एक चीन को काउंटर करने की अमेरिकी रणनीति है कि Nepal और भारत में ईसाई बढ़ जाएँगे तो वो उनके सपोर्टर हो जाएँगे। Nepal और भारत में जो ईसाई हैं उन लोगों की जो श्रद्धा का केंद्र है वो पश्चिमी देश ही है। भारत उनकी श्रद्धा का केंद्र नहीं हो सकता या Nepal उनकी श्रद्धा का केंद्र नहीं हो सकता है। हम हिंदू हैं तो हमारी श्रद्धा का जो केंद्र है वो अयोध्या हो सकता है, मथुरा हो सकता है, पशुपतिनाथ हो सकता है, जनकपुर हो सकता है या लुम्बिनी हो सकता है बौद्ध लोगों का। लेकिन हमारा जो श्रद्धा का केंद्र है वो पश्चिमी देश या अरब देश नहीं हो सकते हैं, क्योंकि हम हिंदू हैं। वैसे ही ईसाइयों का है कि उनका श्रद्धा का जो केंद्र होगा जिस पे वो श्रद्धा करेंगे वो ईसाई देश ही होंगे। तो पश्चिमी देशों को अपना सपोर्टर चाहिए साउथ एशिया में, ठीक है। तो इसलिए वो भारत का और Nepal का ईसाईकरण कर रहे हैं ताकि हम उनके कट्टर सपोर्टर हो जाएँ और साउथ कोरिया की तरह हम भी चीन के विरोधी हो जाएँ। हिंदू और बौद्ध लोगों को चीन का विरोधी नहीं होना चाहिए, क्योंकि चीन खुद ही खुद भी हिंदू और बौद्ध लोगों का विरोधी नहीं है। भारत का यदि इस्लामीकरण हो जाता है तो चीन भारत का पूर्ण युद्ध होगा, ये निश्चित है। तो हम आपको बताना चाह रहे थे कि जो Nepal में राजा की हत्या हुई है, वो सब ईसाई संगठनों के द्वारा हुई है, क्योंकि उनका मकसद ही था कि Nepal का ईसाईकरण करना है, Nepal में सेकुलर संविधान लगाना है, Nepal को लोकतांत्रिक देश बनाना है। इस मकसद को लेके ही Nepal की राजशाही का अंत हुआ, राज दरबार हत्याकांड हुआ। हिंदुओं को कमज़ोर कमज़ोर करने की नीति है ये। और आने वाले 10 और 15 सालों में हिंदुओं के लिए बहुत दिक्कत होगी। भारत में भी दिक्कत होगी और Nepal में भी दिक्कत होगी, क्योंकि सेकुलरता, धर्मनिरपेक्षता की आड़ में हिंदुओं के सारे हक छीन लिए जाएँगे। तो हमारे बोलने का मतलब ये है कि Nepal में राजशाही का अंत हो गया, हिंदू राजा का अंत हो गया। भारत के हिंदू संगठन मौन रहे, भारतीय कांग्रेस ने हथियार सप्लाई बंद कर दी Nepal की राजशाही की, और में लास्ट में जाके Nepal को सेकुलर देश बना दिया और आरएसएस जैसे संगठन कुछ नहीं कर पाए। ये उनकी नापुंसकता का प्रमाण।